इस पूजा के लिए सारा काम तुम करोगी पंडित जी को बुलाने से लेकर प्रसाद तैयार करना सब कुछ करना पड़ेगा घर में पूजा करने के लिए ठीक है धादी, आज की पूजा हमाई तरफ से सब हम खुद करेंगे लेकिन हमारे साथ पूजा में मन्नु को बैठना होगा दादी, अंदर चलिया मैं बात करनी आपसे बच्चे गलती करें तो समझ में आता है लेकिन आप दादी, आप भी सरकस में शामिल हो गई? हम कबसे बोल रहे हैं ये बेवकूफी है, बहुत बड़ी बेवकूफी है लेकिन कोई हमारी सुनी नी रहा अगर हम लोग हार गए तो फिर क्या करेंगे? तु बहुत ज्यादा सोच रही है बेटा, हम नहीं हारेंगे और अगर हार गए तो क्या? अगर हार गए तो क्या दादी? देख पाएंगी, कारगी को मन्नू से अलग होते हुए, मन्नू को तूटते हुए, सब को तिल-तिल मरते हुए तेरे पास इस से बहतर कोई रास्ता है, नहीं देख पाएंगे हम जानते हैं ये जुवा है पर जब और कोई भी रास्ता नहीं बचता है ने जिन्दगी में तो जुवा खेलते हैं ताम लगाते हैं फरोसा रख बिटा हम नहीं हारेंगे ठीक है दादे ठीक है लेकिन अगर मन्नु को कुछ हुआ या फिर गार की मन्नु से अलग हुई तो फिर हम आपसे कभी बात नहीं करेंगे ठीक है देना सब हेलो पंडे जी जी हम शाम बाबू मौरा के घर से हाँ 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 वही वही तो हमने सत्नरहान की पूजा रखवाई है तो आप कथा करने आ सकते हैं क्या जी थांक यू आजे हम आपका इंतजार कर रहे हैं जी ओके कनक दीदी वह प्रसाद बनाने के लिए हमें समान वगेरा चाहिए होगा तो वह निकाल दीजिए ना एक तो हम तुमारी दीदी नहीं है और दूसरी बात तुमारे नौकर नहीं बैठ है जा कर खुद निकाल लो पर हम निकाल देते हैं हाँ एक मिनट इतनी असानी से कैसे हमें कैसे बता कि तुम्हें आता है कि नहीं आता है चलो साथ में जो बताओगी वो निकाल दीए ठीक है चलिए चलिए बोलो जो बोलोगी वही निकालेंगे प्रसाद में पांच या साथ चीजे रखी जाती हैं तो दीदी हमारा मन्था हम पांच ही रखेंगे तो दो फल हो गए हम भलवा बना देंगे पंचामरित और पंजीरी पांच हो गए इतना तो सब को पता है ये लो फल हलवा खुद बनाओ और पंजीरी भी और पंचामरित भी हम खुद ही बना लेंगे आप टेंशन मत लीजे तो हाँ हम हलवा कद्दूगा बना लेते हैं और हमे ना पंचामरित और पंजीरी के लिए मेवे चाही होंगे ओके ठीके थांक यू दीदी आटा शक्कर और घी भी लगेगा क्या हुआ पंडित जी हाँ हाँ यह जिमान आचानक से इस अतनाया की बुझा लग लिए आपने क्या खुशकर रही है यह तो बताईए यह तो बताईए ताओ बेटा मन्नू किस खुशी में पुझा रखी है क्या यह तो बताईए ना कर पर महा भारत की चौसर बिछी हुए ताओ पर तुम दोनों पती पत्नी इंहिल कर अपना रिस्टा लगा चुके बता दो ना क्या हुआ यजमान क्या बात पंडीजी सब ठीकी है प्रेनाम पंडीजी अरे जीती रो बैटी जीती रो पर हमने पचाना नहीं तो में पंडीजी हम मन्कामेश्वर की पत्मी हाँ बेठी पुजा का सारा सामन हम ले आए है बस प्रशाद रहे गया है जी पंडीजी हम अभी लेके आते हैं ठीक है दीदी थोड़ा सा दही और थोड़ी शक्कर लगेगी दादी शक्कर हाओ याल सब हो गया दादी दादी सब ठीक है ना कुछ चूख तुने यह नाम से बाकी तो सब ठीक है पर चरणामरित बनाने में चूख हो गई है तुमसे दादी आप तुलसी की पत्ती और गंगाजल के लिए बोल रही है ना हमें पता है पंचामरे तुलसी पत्ती और गंगाजल के पर अधूरा है इसलिए हमने वो बाहर पंडी जी के पास ही रखवा दिया है वहीं से डाल देंगी डारेक्ली पाकी सब तु ठीक है ना हाँ, हाँ, अभे तो ठीक लग रहा है, आगे देखते हैं ना? हाँ, अभे तो ठीक लेड़ी ने बनाया, पंड़जी, उत्तम, अती उत्तम! ऐसा लगता है कि कोई संस्कारी व्यक्ति ने अपने जीवन के सारी संस्कार इस प्रशाद में घूल दिये हो हम ने सिखाया इसका यह सब बनाना कब सीखा तुमने इंटरनेट पर सब मिल जाता है मोमो तुम्हें क्या लग रहा था हम ऐसे इत कॉन्फिडेंटे चैलेंज एक्सेप्ट करते ताइम वेरी गुड़ आप सब लोग अपने अपने इस्तान पर राजी हैं मन्नु बेटा आप इसके साथ बेठेंगे हम बैठेंगे पंडिजी हम नी बेठेंगे इसके साथ दादी आप अपना वादा भूली तो नहीं है ना हमने कहा था ना मन्नु और हम साथ में पूजा में बैठेंगे अब बती-पत्नी साथ नहीं बैठेंगे पूजा में तो पूजा का महत्म तो खत्म ही हो जाएगा ना काना में बैठेंगे मनु रिष्टे शरीर से नहीं बनता है मन और आत्मा से बनता है और हमारे रिष्टे को कोई नहीं तोर सकता बेज़जग बैचो कि वक्रतुंड महाकाय सूरी कोटी समप्रवा निर्विग्नम कुर्वे देवो सर्वकारे सूसर्वता मेटा हाथ आगिला कि वक्रतुंड मेटा कि वक्रतुंड मेटा अब इसी के साथ सत्यनाराण की पूजा संपन हो गई अब आरती के लिए आप सब लोग खड़े हो जाएए कर आप सूसर्वन कि अब आरती के लिता में आरती के लिए कर आप तो आरती के सिल्वे निए कर आरते कि वक्रत वक्रत बोलो सत्य नरायन भगवान की ने पंडी जी आप इस तरह हांफ क्यों रहे हैं पंडी जी सब ठीक बेटा अस्तमा है और उपर से उमर भी होती जा रही है पंडी जी आप आप थी किया ना बेटा क्या है ना मुझे दमे की बीमारी है जब जहाते चलता हूना तो खासे आने लगती है बागी कुछ नहीं मैं ठीक हूं बेटा पंडी जी आपकी तबेट ठीक नहीं है और उपर से आप खाली पेट जाएंगे पंडी जी आप हमें दस मिनिट तो दे सकते हैं ना ये हम गरम पानी लाए हैं इसमें हमने जवाइन डाली है आप इसकी भाप लेंगे तो आपकी खासी में राहत मिलेगी आपको ठीक है बेटा तू बोलती है तो दस मुट बेट जाता हूं ये बेटाश सवी स्वीवशन Trad contest अच्छा लग रहा है हाँ हाँ बेटा ये क्या है बेटा अरे वाह इतनी जल्दी भोजन तया कर लिया वाह बेटी वाह पंडिय जी हमने तसाथ को ही भोजन बना दिया ये पंचामरित में थोड़े से मेवे डाल दिये कद्दू जो कसा हुआ था उसमें हमने नमक डाल के उसकी सबजी बना दी और ये पंजीरी के लड़ू बांधिती है हाथ से माता जी आपकी भग तो बहुत ही संसकारी है जीती हमारी बेटी है हमारी बेटी है हमारे ख्याल से कोई भूल्चूक नहीं हुई होगी फूजा के और गनाइसेशन में तो हमें पूरे नमबर मिलेंगे नाइसमें पती-पत्नी साथ फेरे लेकर एक रिष्टे में बन देते हैं और हम साथ कदम चलकर अपने मन्यों को पाने वाले हैं तुम यहां से जाने की तयारी कर लो गार्गी कर दो कर दो कर दो दो